हेलो स्टुडेंट, स्वागत है सील्सी की यूटूब चेनल पे, मैसेल पार्शी देवाल, टीम केमिस्ट्री, हम मिड सेशन के ओर्गेनिक केमिस्ट्री का जो पेपर है, आपका सेगिन जो पेपर है, उसका हम सोलुशन करने वाले हैं, इसमें टोपिक जो इन्वोल वो हैं, वो है नॉमनक्लेचर, आइसमरिजम और जी ओसी, होफुली आपने पेपर अच्छे से किया होगा, और जहां-जहां आपको कमी नजर आईए है, आपकी, आप में जो कमी नजर आईए है, वो इस पेपर के सोलुशन को देखके आप इंप्रूव कर सकते हैं, तो स्टार्ट क बात करूँ कि जैसे यहाँ, पेरोब डाइस्ट्रमर किसको बोलते हैं सबसे पहले तो यह पता होना अच्छिए, पेरोब डाइस्ट्रमर भाई, यह होता है कि more than one stereo center हो, just opposite नहीं हो, just opposite होगा, या mirroring में जोगात हो, तो इनाईटिकल होगा, उसके अलावा जो भी configuration आएगा, वो डाइस्ट्रमर में ही consider होगा, तो जैसे यहाँ पे बात करें, इसकी compound की बात करें, तो यह compound इसके साथ पेरोब डाइस्ट्रमर तो एक डाइस्ट्रमर तो यह हो गया, जोकि यह जो मीजो compound है, वो इसके इसके साथ बात करूँगा, तो यह भी पेरोब डाइस्ट्रमर हो बात करें इन दोनों की तो ये दोनों भी pair of dash trimmer है क्योंकि उपर वाले इस पर configuration है नीचे वाले इन दोनों पर change हो गया तो ये भी dash trimmer है अगर इनकी बात करें तो ये वाले है mirror image ये वाले frag 2, 3, 4, 5, मतलब total pair of diastomer, यहाँ पे हमें जो दिया गया है, उन्हें में आएंगे 5, तो आंचर होगा 3, next question बात करते है, फिर उसी question का, यह second question है, number of mesoisomer, तो mesoisomer किसको बोला जाता है, वो compound जिनमें more than one chiral center हो, and have element of symmetry like POS या COS, उनमे plane of symmetry हो या center of symmetry हो, उनको हम meso compound बोलते हैं, तो chiral center यहाँ भी है, बट इसमे plane है, यह POS present है, तो मतलब यह वाला compound क्या हो गया? POS का मतलब plane of symmetry, तो यह दोनों क्या हो गए? मिजो compound हो गए, तो answer इसका जाएगा, हो जाएगा, पैसेज सेगिन जो है वो कीटो इनोल टोटोमेरिजम का किशन है आपको पैसेज दिया गया है और पूचा है कि जब इस कंपाउन को प्रोलोंगेट ट्रीटमेंट करें हम D3O प्लस से मतलब एसीडिक मीडिय में D3O प्लस से इसको करें तो हाउ मेनी हाइड्रोजन एटम रिप प्लेस होंगे यह पूचा हूँ है तो इसका सिधा सा कंसेप्ट देखो यह वाला जो कंपाउंट है यह सबसे पहले किस फोम में है यह इनोल फोम में है तो यह इनोल से कीटो में करणोट हो जाएगा यह वाला अब यह वाली हाइड्रोजन और यह वाली हाइड्रोजन जो ह वो इनोल इनोल बनाने में पार्शिपेट होगी तो यहां में एक एक्जामपल बताता हूँ इसको जब हम D2 O और D प्लस से हम रियक्ट कराएंगे तो प्रोड़क्ट तो बनने वाला है यहां भी D आएगा और यहां भी क्या आजाएगा दी आजाएगा तो प्रोड़क्ट तो अपने पास यह बनने वाला है बट यह रियक्शन हुई कैसे है कितने हाइड्रोजन सब्सिटूटेड होंगे या negative charge यहां से हां यह यहां से हां तो फिर बनेगा यह वाला और यह O minus उसके बाद यहां पर D plus जो है वो यह वापस गोमेगा और यहां से हां और यहां पर पहला D supply हो जाएगा तो जैसे पहला D supply हो गया एक H बच गया double bond O अब अगेन यह H बाहर निकलेगा यहां negative charge जाएगा वा तो इस कांच रहेगा next यह वापस उसी पेसेज का है और पूचा है कि which of the percent inol content order is wrong तो inol में हम क्या गरते हैं देखो इदर यह carbon hydrogen bond है यह c double bond O है यह keto form है keto से जब हम inol जाते हैं तो यह यहां से हां यह यहां से हां carbon carbon double bond OH और यह H तो यह inol में यह जो double bond बन रहा है ना इस double bond को जितनी ज्यादा stability मिलेगी यह double bond stable होगा तो inol का percentage बढ़ने के chance हो जाएंगे जैसे यहां से बनेगा और यहां से बनेगा तो अब यहां तो यह वाली most acidic hydrogen है most acidic hydrogen है तो most acidic hydrogen है तो inol यह H इजीवे में भार आएगी इसलिए first वाला तो order तो सही है second की बात करें तो second यहां से यह H जाएगा यहां से हाँ यह यहां से हाँ तो इसका जो inol foam बनेगा वो यह बन रहा है यह double bond है यह O H है और यह double bond O है तो यह अपने पास aromatic बना और जब aromatic का मतलब तो extra stability आई है ना और यहां बात करें तो ऐसा कोई aromatic बन नहीं रहा इसका मतलब यह भी सही है इसकी बात करें तो इसका तो यहां से हाँ यहां से हाँ यह यहां से हाँ और यह O H double bond carbon यह C double bond O तो यहां hydrogen bonding और यह double bond का जो resonance है stabilize हो जाएगा इसका inol उसके compression में कम होगा क्योंकि यहां जो inol बनेगा COET यहां देखो आप मैं दूसरा color change करकी बता देता हूँ यहां यह double bond जो है ना इस CO के साथ 100% resonance हो करने वाला है बट यहां जो यह double bond है इस CO group के साथ केवल 50% resonance हो करेगा 50% resonance किसके साथ होगा oxygen के साथ resonance होगा इसका मतलब ज़्यादा double bond इसमें stable है इसलिए यह भी सही है इसकी बात करें तो अगर यह inol शो करेगा तो यह यहां से हाँ और यह यहां से हाँ तो यहां बनेगा यह वाला oxygen और यहां हो गया OH और यह double bond और यह O अभी यह compound कैसा हो गया aromatic तो aromatic compound का तो inol percent ज़्यादा होता है जबकि यहां कम दिया हुआ है हमें पूचा है कि wrong कौन सा है तो fourth इसका correct answer है fourth wrong है fourth सही नहीं है ज़्यादा inol content इसका होना चाहिए था next question की बात करेंगे यहां हमसे पूचा है section B है multiple choice question से हमें यहां दिये हुए है और इनके order हमसे पूचे हुए है कि कौन सा statement पहला question है which of the following option is incorrect incorrect option कौन सा है तो बहुत easy सा question है कि यह लेंग्वेज में उलजाने का काम किया हुए है यह बला cis but to in die कोई के सीड़े तो देखो c double bond o यह c o h और यह c o h यह है आपका cis but to in die के सीड़े दूसरा दियावा है trans तो trans बनाएंगे c c o h और इधर भी हम लगाएंगे c o h और यह h अब बात करेंगे कि एसी डिक ज्यादा hydrogen किसकी है तो यहाँ PKA1 की बात की है PKA1 की बात हुई है यहाँ पे यह PKA1 की बात हुई है यहाँ पे तो PKA1 की बात करूँगा तो इसका h easy way में जाएगा क्योंकि h जाने के बाद जो बैस बनेगा वो hydrogen bonding से क्या होगा? E stable होगा? इसका h जाईगा तो यह negative charge hydrogen bonding से stable नहीं हो पाएगा इसमें hydrogen bonding से stable होगा तो ज्यादा acidic nature का acidic nature ज्यादा किसकी है cis वाले की ज्यादा है trans है तो pka value किसकी pka1 किसकी ज्यादा हो गई वो trans की ज्यादा हो गई वो trans की ज्यादा हो गई क्योंकि हमें पता है कि acidity जो है वो inversely proportional to होती है pka के तो यह statement तो सही है फिर यहाँ बात किये dipole moment की dipole moment की बात किये तो dipole moment की बात करें तो c double bond c और यह n c एक तो दिया आपको पास यह वाला c double bond c और यह c h3 h और यह n यह coordinate bond होता है यह इस में यह c और यह h दूसरा आपको दिया है c double bond c c h3 और यह n और यह coordinate bond c और यहाँ पर यह नहीं दिया एक मिल्ट वापस बनाते हैं अपन इसको मिटा देते हैं पहला option होने के बाद second option पर वापस आते हैं second option में है यह n यह bond यह c यह carbon h double bond c c h3 h दूसरा दिया है c double bond c c h3 h और यह n और यह coordinate bond और यह c और यह h डापल मोमेंट की बात किये तो इधर sp3 से sp2 इसका डापल मोमेंट का direction यह रहेगा इधर lace electronica इसका डापल मोमेंट का direction यह रहेगा यहाँ डापल मोमेंट का direction यह वाला रहेगा और इधर भी dipolo moment का direction यह रहेगा तो यहाँ dipolo एक ही direction में लगाया पूरा तो definitely second वाली का dipolo moment ज़्यादा होगा तो यह statement भी सही है, यह भी सही है फिर बात करते है fourth option की तो इसमें तो देखो lawn pair resonance में involved हो रहे हैं इसमें यह जो lawn pair है वो है undilocalized lawn pair और जब undilocalized lawn pair होता है तो वो ज़्यादा basic nature का होता है इसका मतलब यह भी सही है अब बात करते है third की हम से यह पूछा है कि incorrect कौन सा है तो देखो यह वाला यहाँ पे C double bond C, C L और यह C L यह जो cis form है ना यह इस transform से ज़्यादा stable है क्यों stable है क्योंकि जब यह resonance यो करेगा तो यहाँ पे क्या बनाएगा C L यहाँ positive carbon यह H यह single bond और यह C L और यहाँ आया negative तो cis form में इस positive और इस negative आयन के बीच में attraction generate हो जाएगा जो कि transform में possible नहीं है यह resonance दिखाएगा तो यहाँ पे आये एक तरफ positive pole बनेगा एक तरफ negative pole बनेगा इनके बीच attraction हो जाएगा इसलिए stable यहाँ cis form है वहाँ repulsion ही उसका attraction बन रहा है positive negative pole generate हो रहे है उनकी बीच में attraction हो रहा है इसलिए यह statement गलत है third वाला इसमें गलत आंसर आएगा third next यह एक simple सा question है इसमें बेवज़ लेंग्वेज में उलजाने की इकोसिस की गई है जबकि क्यूसंस में कुछ भी नहीं है यहाँ पर देखें कि इपन एलकीन है जिसका formula यह दिया हुआ आपको और वह बोल रहा है कि हेज एक quaternary carbon उसके पास एक four degree carbon है two tertiary carbon मतलब उसके बास दो three degree carbon है six methyl group और उसके पास six methyl group है तो हम naming से check कर सकते हैं जैसे इसकी बात करूँ में इसकी बात करूँ इसकी बात करूँ इनकी structure बना लेंगे जो इस condition को follow करेगा वो इसका naming हो जाएगा तो one two dimethyl one tertiary butyl butane तो देखो butane लगाया यह butane लगाया फिर बोला है कि one number पे tertiary butyl है tertiary butyl का मतलब यह वाला हुआ फिर यह बोल रहा है कि one number पे एक methyl है one methyl है और यह दूसरा बोला है two methyl है तो अगर इस compound का naming करूँ तो यहां तो longest chain ही यह वाली आने वाली है तो यह तो नाम ही सही नहीं है बोल तो one two three four five six six की chain बन रही है तो यह तो होई नहीं सकता दूसरा three ethyl two two four trimethyl pentane pentane की बात करें तो यह पांच carbon होगे तीन नंबर पे दो नंबर पे दो methyl लगाने है one two three four और four नंबर पे एक methyl लगाना है और तीन नंबर पे एक ethyl लगाना है तो अब देखो follow कर रहा है कि यह four degree carbon बना गया यह दो three degree carbon बना गये और six methyl group आगे क्या six methyl group आगे क्या one two चोड़ी यह तो chain में include हो गया आपके पास बोला है तता six methyl group होने चाहिए उसके पास तो six methyl group आ रहे हैं यह आपर follow कर रहा है यह one two three four five और यह six यह six methyl group आ गये तो यह भी हो जाएगा और यह नीचे वाला भ आपके और यह वाला नहीं होगा तो आंसर इसका आएगा वो आएगा two or three simple question next यह अच्छा question है consider the molecule indigotene एक molecule है इसको consider करना है पुल रहा है it exhibits geometrical isomer and its trans isomer is more stable geometrical isomer जम तो शो करेगा इस double bond के around और इसका trans isomer जो बनेगा ना जैसे उधर तो है NH और इधर है C double bond O trans isomer में इधर NH हो जाएगा और इधर C double bond O हो जाएगा तो यह जो form दी हुए है वो तो हो गई sis और यह दूसरी form जो हो गई वो कौन सी हो गई trans बाकी यह जो chain आपकी है वो इधर continue चलती जाएगी कोई प्रोब्लम नहीं है एसे और यहां भी एसे इधर बेंजीन लगी हुई है और इधर भी क्या लगी हुई है बेंजीन लगी हुई है इट एग्जिबिट जोमेट्रिकल आइसोमरिजम करता है और इट ट्रांस आइसोमरिजम में हुई होगी जिससे कंपाउंट में किलेशन जनरेट होगा और वो इस्टेबल होगा यह बात सही है इट एग्जिबिट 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 नहीं करेगा मतलब यह स्टेटमेंट गलत है IT is cis isomer has greater solubility in water, definitely, इसकी water में solubility ज्यादा रहेगी, क्योंकि water के साथ ये भी hydrogen bonding बनाएगा, और ये भी hydrogen bonding मनाएगा, इधर से ये भी hydrogen bonding बनाएगा, और ये भी hydrogen bondING मनाएगा, टांस में ये कम हो जाएगी, क्योंकि Trans में ये Water के साथ Its हमें पुछा इदा Correct Statement regarding the compound, तो वो जाएगा 1, 3, 4, next, यहाँ यह compound दिया एक, और पुचा है, 1 mole of acid would require 4 mole of NEOH, definitely लगेगा, एक COH NEOH यहाँ करेगा, एक यहाँ करेगा, एक यहाँ करेगा, और एक यहाँ करेगा, फिनोल भी NEOH के साथ रिट करता है, सही statement है, proton level second will be deprotonated first during neutralization, जी हाँ, most acidic sulponic acid रहेगा, यह वाला क्या रहेगा, most acidic रहेगा, तो यह बात सही है, on treatment with sodium bicarbonate, it's 1 mole would require 2 mole of base, कि NaHCO3 के साथ, NaHCO3 के 2 mole rate करेंगे, नहीं, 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 2 mole नहीं करेंगे, यहाँ बोल रहा है 2 mole, 2 mole नहीं करेंगे, यह भी कर जाएगा, यह भी कर जाएगा, यह भी कर जाएगा, यह भी कर जाएगा, तो यहाँ सही कितना आना चाहिए, 3 mole करेंगे, ठीक है, तो यह वाला statement गलत हो गया, the acid is stronger than both benzene, sulponic acid and benzoic acid, definitely, benzoic acid से बात करें, तो इससे तो यह strong acid रहेगा, sulponic acid है, और इसमें ortho effect भी है, और sulponic acid की बात करें, SO3S से, तब भी यह ज़्यादा strong है, क्योंकि यहाँ पे इसमें ortho effect है, इसलिए वो ज़्यादा acidic रहेगा, तो यह statement भी सही है, और यह भी सही है, तो 1, 2, 4, नेक्स्ट, यहाँ आपको पूचा है, correct statement about the following compound is R, it has two stereocenters, गलत है, देखो, stereocenters double, वो double bond, जहां से stereo rise हो सकती है, तो एक stereocenters यह हो गया, एक stereocenters यह हो गया, एक stereocenters यह हो गया, तो यहाँ stereocenters जो है, वो तीन है, तो पस statement गलत है, इस configuration is double bond is E, तो वो तो हम check कर लेंगे न, E है या क्या है, एक number इसको मिलेगा, दो number इसको मिलेगा, एक number इसको मिलेगा, दो number इसको मिलेगा, तो same number, opposite group, तो इसका E configuration है, तो यह सही है, इस यह optical isomerism, definitely optical isomerism show करेगा, क्योंकि यहाँ one chiral center है, और one chiral center होता है, तो optical isomerism तो 100% आती ही है, तो यह भी सही है, यह सही है, यह गलत था, it's your geometrical isomerism, वो तो करी रहा है, इस double bond के around geometrical isomerism करी रहा है, तो यह भी सही है, next, यहाँ हमसे पूचा है, कि which of the following is correct representation of L amino acid, तो पहले L किसको बोलते हैं, कि यहाँ COH होना चीए, H NH2, यहाँ यह H अगर left side में, तो deep home बोलते हैं, और यह COH और NH2, यहाँ इसको बोलते हैं L phone, तो जीसे पहला है, तो पहला में H किदर आया, इधर आया, तो यह तो L है, ठीक है, बोल रहा है, रीपरजन, तो इतो L को रीपरजन करेगा, अब इसकी बात करें, तो इसका पीसर बना के हम चेक कर सकते हैं, पीसर बनाऊंगा, तो बनेगा NH2, यह COH, इधर यह CH2, OH, इसको सही कर लेंगे CH2, OH, और इधर यह H, अभी भी अपना काम हुआ नहीं है, अब इसमें में करूँगा, E1 चेंज, E1 चेंज करूँगा न, तो COH को उपर लेके गया, NH2 को यहां लेके आया, फिर CH2, OH को यहां लेके आजाओंगा, CH2, OH, NH2 यहां गया, और H यहां गया, तो यह कौन सा आगया, यह तो D आगया, ऐसे इसको चेक करूँगा, इसी तरह मैं इस कंपाउंड को चेक करूँगा, तो इस कंपाउंड को चेक करने का मैंतल भी है, यह पहले फीसर बनाऊँगा, NH2 उपर गया, COH, H, इदर आगया, CH2 और PH, इसमें भी मैं क्या करूँगा, इवन चेंज करूँगा, क्योंकि नम्बरिंग टोप टू बोटम होनी चीए, तो इवन चेंज करूँगा, तो COH उपर जाएगा, NH2 नीचे आया, NH2 चेंज तो NH2 को उधर लेकिए गया, और यह CH2 PH, और यह H, तो इसका हम देखेंगे, तो इसका L configuration आएगा, इसका L configuration आएगा, देखो L आ गया, ऐसे ही सेम इसी वैसे इस लास्ट वाले उप्शन को कर लेंगे, लास्ट वाले उप्शन को करेंगे, तो अपने पास सबसे पहले यह क्या दिया हुआ है, यह आपको दिया हुआ है, इस तगर, तो इस तगर से तो डारेक्ट बनेगा नहीं, तो पहले मैं इसको ऐसे लेके भाउंगा H, O H, ये H और ये C, अब इसको मैंने रोटेट किया है, तो NH2 इस पर आगया, और COH इस पर चला गया, ये C, O H, इस पर चला गया, या रोटेट किया है, मैंने है, इसके Araund रोटेट किया है, एकलिस बनाना है, अब मैं इसके पीसर बनाऊंगा तो OH उपर गया इधर आगया CH3 इधर आगया H नीचे आपका आगया H और इधर आगया आपके पास COH और ये NH2 अब मैं इसको 180 से ROTATE करूँगा तो COH उपर जायेगा इसको हमने रोटेट कर दिया यह NH2 ओएच इधर आगया इसको हमने रोटेट किया H आगया और यह CH3 आगया अब भी हमें यहां क्या करना पड़ेगा even change करना पड़ेगा तो even change करूँगा तो क्या आएगा देखे उपर की तरब कौन जाएगा COH उपर की तरब जाएगा H इधर आए फिर H इधर फिर NH2 इधर तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो यह भी कौन सा आएगा L कौन फिरेशन आएगा तो आंसर आएगा फैस्ट थैड फॉर्ट दी एल फॉर एमिनो एसिड कंसेप्ट यह है पहले टोप टू बोटम नंबरिंग होनी चाहिए और अगर हमें minimum number of chiral center पे देखना है H और NH2 का कौन फिरेशन next इसके बाद आता है section D pure 2 chlorobutane give how many different dichlorobutane बोला pure है 2 chlorobutane तो यह बहुत simple सा कि सुना देखो इदर यह 2 chlorobutane लगा हुआ है यह वाला ठीक है तो यह pure है 100% है यह plus दिया हुआ है 100% तो मतलब इस around इस center configuration आपको क्या रखना है fix रखना है तो एक तो यहां जाएगा CL यहां लगाया यह CL polarity है एक तो यह बन जाएगा तो यहां यह तो fix है यह तो plus form है तो plus ही रहेगी फिर दूसरा form यह CL यह यह बन जाएगा एक फूम यह बना फिर दूसरा यहां तो यहां वाला ये CL fix है और ये यहां ये वाला बन जाएगा तो कितने आए 1, 2, 2, 4 और एक 5 तो आंसर आएगा 005 नेक्स्ट ये बहुत ही सिंपल सा क्यूसन है और थोड़ा सा इसमें दिमाग लगाने की जुरूत है और बाकी क्यूसन में कुछ नहीं है बोल रहा है कि C2, F, C, L, BR और बोल रहा है कि इसके all isomer लेने है H2 nickel से react करेगा तो ax बनेगा ax excluding stereoisomerism तो उसके total isomer कितने बन रहे है डबल बोन हमें आना चाहिए तबी reaction आगे possible हो भाईगी तो वहाँ पर देखो carbon carbon एक बार मैंने fluorine और chlorine को साथ रखा तो इधर BR और I आ गया फिर मैंने इधर यहाँ पर carbon fluorine के साथ BR को रखा तो उधर CL और I बच गए फिर मैंने carbon और इसके साथ मैंने रखा BR और I को लख रहा है आप के साथ मैंने किस को रखा I को रखा तो उधर आपके पास आगे CL और BR अब ये इसके दो isomer बनेंगे एक E, Z इसके भी दो बनेंगे E, Z इसके भी दो बनेंगे एक E और एक Z अब इसके निकिल अच टू से reaction करा होगे तो E और Z सेम ही product देंगे क्योंकि हमें stereo तो consider करनी नहीं है ना तो यहाँ पे A की product बनेगा इसके दोनों form E और Z एकी product देंगे इसका भी E और Z एकी product देगा निकिल अच टू से इसका भी E, Z एकी product देगा मतलब इस formula के isomer तो 6 बन रहे हैं बट E और Z निकिल अच टू के साथ product एक ही type का देंगे excluding stereo फिर तो यहाँ से तो अपने पास इस X की वे लुत आई है कितनी 3 अब ये बोला है दूसरा बोला है C4H8 all isomer तो C4H8 का एक ये बन गया एक ये बन गया और एक बन गया ये वाला ये तो हो गया सिस और इस ही का में बना लेता हूँ trans अब इससे जो product बनेगा और इन दोनों से जो product बनेगा nickel H2 से तो वो बनेगा N-butane और इससे जो product बनेगा वो बनेगा isobutane nickel H2 से तो इससे कितने product बन रहे है sorry two product बन रहे है तो total हमारे से पूचा है कि X और प्लस Y का value क्या होगा तो वो हो जाएगा 0 5 next या पुचा हाउ मेनी स्ट्रेक्चल आइसो मरार पोसिबल अपर कंपाउंड कंटेनिंग C6HO एटम ओनली विद देर मोलर मास हेंड्रेड तो हेंड्रेड और एज वेल आइसो मरार साइमेंटेनेशली की टॉन की टॉन होना चीए हेंड्रेड मास होना चीए तो C6H12 है अब इसका कीटोन मनाना है तो कीटोन में देखो C double bond O इधर एक कार्बन इधर रख दिये चार कार्बन अब चार कार्बन को कितने वेसे लिखा जा सकता है और वेसे तो इसके चार बन जाएंगे फिर C O इधर दो कार्बन और इधर तीन कार्बन अब तीन कार्बन को कितने से लिखा जा सकता है 2A से तो इसके 2 बन जाएंगे तो total structure किते बनेगी 6 यह तो very simple question है next यह लो in how many of the following at least one of the CO bond is weaker then the CO bond in acid aldehyde in how many of the following at least one CO bond is weaker CO bond weaker होना चाहिए then acid aldehyde तो acid aldehyde तो यह वाला हो गया अब देखो इसमें देखो इसमें यह यहां से हाँ यह resonance होगा resonance हो जाएगा तो इसमें कौन सा bond character आएगा single bond character आएगा तो इसमें weak होगा इसकी बात करें तो यह यहां से हाँ जाएगा तो CO bond इसमें भी double bond में कौन से bond character आ रहे है single bond character तो यह भी होगा इसमें बात करेंगे तो यहां तो resonance से इसमें triple bond character आ रहे है तो ये तो bond उससे strong हो गया तो ये नहीं आएगा इसमें बात करें तो ये oxygen हुआ तो यहाँ भी resonance हो रहा है समझमारी बत यहाँ भी resonance हो रहा है या फिर ये इधर से इधर जा सकता है तो यहाँ पे इस bond पे कोई effect नहीं आ रहा तो ये नहीं होगा फिर इसकी बात करें तो यह यहां से हां और यह यहां से हां तो इसमें भी कौन सा करेक्टर आ रहा है single bond करेक्टर आ रहा है तो यह भी weak हो गया CO3-2 तो इसमें देखाओ आप CO3-2 में इसमें भी resonance से इस bond के around single bond करेक्टर आ रहा है तो यह भी weak हो जाएगा NCO की बात करें तो C double bond O double bond N negative यहां से यहां और यहां से तो इसमें भी कौन सा character आ रहा है single bond character आ रहा है single bond character आ है तो bond अपना weak होगा तो single bond की बात करें तो एक इसमें आ गया 1, 2, 3, 4, 5 मतलब अपने पास 5 जगह single bond character आ चुका है एक यहां पे आ गया एक यहां पे आ गया एक यहां पे आ गया और एक दो यहां पे आ गया 1, 2, 3, 4, 5 तो आंसर रहेगा 005 ठीक है चलो next यह बोल रहा है total number of inone including steadyisomer possible of given compound is x देन दा value of x is इसके लिए x की value क्या रहेगी जगर यह compound दिया हुए तो यहां simple सा concept है यह इनोल यहां से बनाएगा और यहां से बनाएगा तो CH3 CH double bond COH CH CH3 और CH2 CH3 एक इनोल तो यह बनेगा और अगर इदर बाना इनोल वो हो गया CH3 CH2 COH double bond और यह C CH3 और इदर से आ गया आपके पास CH2 CH3 अब इसकी बात करें तो यहां double bond के around geometrical isomar जमाएगी और यह कारेट सेंटर है तो यहां N की value 2 हो गई 2 की power 2 मतलब इसके कितने isomar exist करेंगे 4 और यहां इस double bond के around geometrical isomar जमाएगी E और Z तो इसके कितने करेंगी 2 हमें total पूचा है तो अक्स की value जो यहां होगी वो होगी 6 6 is correct answer next अगला question आया है how many isomar including stereosomar exist for C4H8O in which no atom is SP2 SP2 नहीं होना चीए SP hybridize नहीं होना चीए and oxygen do not bonded to hydrogen atom oxygen bonded नहीं होनी चीए hydrogen atom से मतलब यहां language में killer कर दिया कि इस formula पे हमें बनाना है cyclic ether इस formula पे हमें बनाना है cyclic ether और अगर cyclic ether की बात करूँगा तो एक ether तो यह बनेगा उसके बाद हम ring को और small कर लेंगे एक methyl यहां लगेगा तो यहां kailal center generate हो गया उसके बाद दूसरा यह यहां बनेगा उसके बाद हम three member ring पे जाएंगे three member ring पे एक methyl तो यह kailal center और यहां पे यह दो methyl यहां kailal center आया नहीं और फिर यहां पे यह और यह दो kailal center आये इसका rr ss rs तो इसके कितने बने तीन यह बन गए एक यह बन गया four दो यहां बन जाएंगे six एक यह बन गया seven दो यहां बन जाएंगे nine और एक यहां बन जाएगा मतलब इसके isomer जो आएंगे वो आएंगे total ten next how many isomer of given compound are possible when indicated bond have trans configuration मतलब यह question यहसा दिया हुआ है कि यह वाला जो bond है इसका trans configuration रखना है उसके बाद इसके कितने isomer possible है यह आपको बताना है और इसको trans में रखना है तो देखो आप इधर मतलब यहां CO है मैं इस bond को यहां रख सकता हूँ इस bond को यहां सकता हूँ इसका तो fix कर दिया कि यह E रखेगा trans रखेगा बत मैं इस condition में इसका एक बार E रख सकता हूँ इसी condition में इसी condition में इसका E और इसका में क्या रख सकता हूँ J रख सकता हूँ उसके बाद दूसरी possibility यह तो मैंने अब देखो यहां जब यह E रहेगा तो इसकी क्या बनेगी mirror image बनेगी और जब यह भी रहेगा तो इसकी भी क्या बनेगी mirror image तो इससे कितने आई देगी फोर आ जाएंगे उसके बाद फिर इसकी बाद करें तो इसको मैं ऐसे रख सकता हूँ एक बार ऐसे और यह ऐसे है, तो यहाँ पे मैंने E रखा, यहाँ तो E रखना ही है, हमें बला वाय की सुन में, यहाँ E रखा जा सकता है और इसी में E के साथ ट्रांस्वे में क्या रख सकता हूँ, जेड रख सकता हूँ, तो अब इसकी भी mirror image आएगी और इसकी भी क्या आएगी, mirror image आएगी, तो इसका मतलब 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 मतलब 4 तो जब मैं इनको 6 पे रखूँगा, यहाँ तब बन जाएंगे 4 तो, और 4 जब मैं इनको ट्रांस पे रखूँगा, तब बन जाएंगे तो total कितने आएंगे, 8 आएंगे next question जो है, वो अलेक टाइब का question है, यहाँ हमें बोला है, the specific rotation of pure substance is 168, what is the specific rotation of mixer, mixer का specific rotation बताना है, तो हमें एक formula पढ़ते हैं, anisomer axis, anisomer axis equal to specific rotation of mixer divided by specific rotation in pure form, in 200, यह वाला formula फढ़ते हैं, तो हमें anisomer axis कितनी है, तो mixer क्या बोल रहा है, 75% तो negative वाला है, ठीक है, यह चोड़ी, positive वाला 75 है और negative वाला 25 है, इसका मतलब, anisomer axis तो कितनी आ गई, 50%, हमें specific mixer का निकालना है, मतलब यह calculate करना है, और specific rotation of pure form, हमें दिया हुआ है, वो दिया हुआ है, 1.68 और in 200, यहां से आप x की value calculate करोगे, तो आंतर आपके पास आएगा 0.84, ठीक है, तो यह था advance का paper, hopefully समझ में आया होगा, thank you.